बाधाएँ आती हैं आएँ, घिरें प्रलय की घोर घटाएँ, पांवों के नीचे अंगारे, सिर पर बरसें यदि ज्वालाएँ, निज हाथों में हँसते हँसते आग लगाकर जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। अटल बिहारी वाजपेयी जी की ये कविता हमें प्रेरणा देती है डटकर संकट से लड़ने की और कदम से कदम मिलाकर चलने की। किसी भी रिश्ते का मूल होता है एकता। अगर हम एक दूसरे का सम्मान करते हैं, एक दूसरे पर अटूट विश्वास रखते हैं, तो फिर मुश्किल से मुश्किल सफ़र भी आसानी से पूरा हो जाता है। हर मंजिल मुमकिन लगती है, हर चुनौती छोटी लगती है। बिजनेस partnership भी एक ऐसा ही रिश्ता है जिसमें एक दूसरे पर अटूट विश्वास, सम्मान और धीरज। अगर आप इन तीन बातों को अपने बिजनेस और जीवन में ले आएं तो हर राह आसान हो जाती है और सफलता की कोई भी सीमा नहीं रहती। नमस्कार, आप देख रहे हैं विनर्स विद रविंद्र गौतम। आज हम आपको ऐसे दो व्यक्तियों से मिलाने जा रहे हैं जिनकी partnership आज एक मिसाल है। हम बात कर रहे हैं SMC group के फाउंडर्स सुभाष चंद्र अग्रवाल और Mahesh Chand Gupta की। सुभाष चंद्र अग्रवाल और Mahesh Chand Gupta की मुलाकात हुई लाइब्रेरी में, जब दोनों चार्टर्ड अकाउंटेंसी की पढ़ाई कर रहे थे। लाइब्रेरी की मुलाकात दोस्ती में और दोस्ती कब partnership में बदली पता ही नहीं चला। 1980 में सीए की पढ़ाई के बाद मात्र चालीस हजार की पूंजी से शुरुआत की अपनी खुद की सीए फर्म की और 10 साल बाद नींव रखी एसएमसी की। इस सफर में कई उतार चढ़ाव आए, कई तूफान आए, लेकिन दोनों ने कंधे से कंधा मिलाकर हर चुनौती का सामना किया। आज दिल्ली, मुंबई, कोलकाता के साथ-साथ भारत के 500 से भी ज़्यादा शहरों में और दुबई, न्यूयॉर्क, एटलांटा और ओरलैंडो में एसएमसी की ऑफिसेस हैं, जिनमें 3000 से भी ज़्यादा एम्प्लॉइज कार्यरत हैं। आइए स्वागत करते हैं महेश जी का और सुभाष जी का अपने प्रोग्राम विनर्स में। आप दोनों लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। इस प्रोग्राम में मैं हमेशा पहला प्रश्न यही पूछता हूँ सबसे कि हमारे सफ़र की शुरुआत कहाँ से हुई, आगाज़ कहाँ से हुआ, यानी कि बिज़नेस आपने कहाँ से शुरू किया। बट आपके साथ एक एडिशनल क्वेश्चन और है कि आप दोनों की partnership कैसे हुई, आप लोग कैसे मिले और कैसे एक ही प्लेटफॉर्म पे आ पाए, दोनों ने कैसे सेम बिजनेस ऑप्ट किया?
हाँ धन्यवाद सबसे पहले तो गौतम जी। जैसे 1976 में मैंने चंडीगढ़ से बीकॉम किया और महेश जी ने दिल्ली से किया था और मैं चार्टर्ड अकाउंटेंसी करने के लिए दिल्ली आ गया।
जी।
तो मैं लाइब्रेरी में पढ़ता था institute of chartered accountant India की लाइब्रेरी है आईटीओ के ऊपर, यहाँ हम लाइब्रेरी में जाते थे। तो वहाँ पे मेरी मुलाकात महेश जी से हुई और साथ पढ़ते पढ़ते हम दोनों की फूड हैबिट्स एक जैसी थी, हैं, बातचीत एक जैसी थी, स्टाइल एक जैसा था, सोच एक जैसी थी, तो हम दोनों में थोड़ी गहरी फ्रेंडशिप बननी शुरू हो गई। और आफ्टर सम टाइम जब हम साथ बैठते थे या खाना खाते थे तो पता लगा कि हम एक ही होम टाउन के हैं।
अच्छा,
तो वो हमारी दोस्ती एक हाँ गहराई में बदल गई है समझ लीजिए।
Additional हो गई थोड़ी सी ज़्यादा
और जब हम नज़दीक आए सीए करने के, फाइनल करने के, तब आ, हमने डिसाइड किया अभी क्या करना है लाइफ में। तो दोनों का एक ही डिसीज़न था कि भी प्रैक्टिस करेंगे।
प्रैक्टिस करेंगे,
हाँ जी। तो हमने कहा भाई ठीक है, दोनों हम प्रैक्टिस करते हैं। और सीए में जैसे रिज़ल्ट दो या तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट आता है, तो हमने कहा हो सकता है हम दोनों पास हो जाएं और हो सकता है कोई एक भी पास हो, तो भी हम फर्म बना लेंगे और प्रैक्टिस चालू कर देंगे, पार्टनर हम दोनों ही रहेंगे।
मतलब उस केस में ऐसा नहीं रहेगा कि partnership हमारी टूट जाएगी कि भाई आप पास हो गए और मैं फेल हो गया, बट partnership चलती रहेगी।
बिल्कुल जी बिल्कुल। तो हमारी वर्डिंग स्टार्ट वहीं से हो गई, ट्रस्ट।
मतलब दूरदृष्टिता आपने उसमें लगाई कि चलो अगर ऐसा हुआ तो ये और ऐसा हुआ तो ये, इक्वेशन बनाई आपने पहले से ही।
तो वहाँ से हम डिसाइड किया और हमने उस टाइम पे हमारे पास कोई पैसा भी ज़्यादा नहीं था और चालीस हज़ार, मात्र चालीस हज़ार रुपये थे, बीस बीस हज़ार रुपये दोनों ने हमने कंट्रीब्यूट किया। We were determined.
मतलब आपके अंदर हौसला था दोनों लोगों के अंदर, उसमें कोई कमी नहीं थी कि ठीक है अगर कोई साथ नहीं दे रहा कोई बात नहीं।
हाँ, दोनों में पूरा कॉन्फिडेंट थे। दोनों की फैमिली में प्रॉब्लम आई तो बोले कि आप सर्विस करो, अच्छी सर्विस मिल जाएगी, लेकिन हमने कहा नहीं, हम प्रैक्टिस ही करेंगे।
बीस बीस हज़ार रुपये लोग दोनों लोगों ने लगाए और आज आपने अपने ग्रुप को इतनी बुलंदियों तक पहुंचाया, काबिल तारीफ़ है। महेश जी, जब बात कर रहे थे कि आप लोगों ने प्रैक्टिस करने की शुरुआत की, आपने सोचा कि मुझे प्रैक्टिस करना है, तो क्या वजह थी कि आप दोनों लोगों ने सोचा कि मैं जॉब में नहीं जाना चाहता हूँ, या किसकी ये सोच थी कि मुझे जॉब में नहीं जाना, या दोनों लोगों की कंबाइंड सोच थी कि जॉब नहीं करेंगे, हमें बिजनेस ही करना है?
पहली बात तो गौतम जी कि हम दोनों की सोच एक सी थी कि हमें सर्विस जो है नहीं करनी है, प्रैक्टिस करनी है। इनिशियली प्रैक्टिस में हर्डल्स होती हैं, कठिनाइयाँ होती हैं, लेकिन बीइंग ए एंटरप्रेन्योरशिप नेचर हमने कहा उन कठिनाइयों को दूर करते हुए हम प्रैक्टिस ही करेंगे, क्योंकि प्रैक्टिस के अंदर एक तो अपने आप को हमें शो करने का, कैपेबिलिटी शो करने का एक मौका मिलता है।
मौका मिलता है।
सेकंड ये कि हमारी जो एक एंटरप्रेन्योरशिप नेचर है उसके अंदर हम एडिशंस कर सकते हैं। तो यही सोच के हमने जो है प्रैक्टिस छोड़ के, सर्विस छोड़ के प्रैक्टिस का नतीजा अपनाया।
सर्विस छोड़ के प्रैक्टिस करने का आपने सोचा। उस वक्त जिस वक्त आप लोगों ने लाइक अपना कंप्लीट किया था सीए, उस वक्त अगर आप जॉब में जाते, सर्विस में जाते तो क्या सैलरी होती?
इनिशियली उस टाइम जो मैं समझता हूँ दस हज़ार के आसपास पर मंथ की सर्विस हमारी हुआ करती थी।
दस हज़ार रुपये की हुआ कर।
फिर मोर और हमारा पास जो बैकग्राउंड था फैमिली का, वो भी कोई ऐसा नहीं था कि हम प्रैक्टिस में बहुत जल्दी एस्टेब्लिश हो सकें, लेकिन हमने मेहनत करी, अपनी मेहनत के बल के, अपने रिलेशनशिप के बल के ऊपर हमारी प्रैक्टिस जो है कुछ ही सालों में अच्छी एस्टेब्लिश हो गई और हमने बाय गॉड ग्रेस अच्छा किया।
हम्म। अच्छा किया, डेफिनेटली दिख ही रहा है अच्छा किया, मतलब आपके कहने से नहीं, अब तो दुनिया आपकी partnership का लोहा मानती है। सुभाष जी, हम देखते हैं कि अक्सर partnership शुरू तो होती है, लोग करते तो हैं, बट सौ में से शायद नब्बे या ज़्यादा भी हो सकती हैं, थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है, partnership टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं। चाहे बड़े बड़े आज हम बिजनेस घरानों की भी बात कर लें तो वो भी कहीं स्प्लिट हो जाते हैं। कोई ना कोई ऐसा आगे चल के ऐसे रास्ते बनते हैं, ऐसी मनमुटाव होता है, मतभेद होता है या मनभेद होता है, जिसकी वजह से अलग होना पड़ता। कभी आप दोनों लोगों के बीच में ऐसी सिचुएशन नहीं क्रिएट हुई कि अब हम अलग हो जाते हैं, चलिए अब अपनी अलग अलग हम रास्ते अपनाते हैं, ऐसा कभी आया मौका?
देखिए जी, बेसिक बुनियाद partnership में क्या होती है कि honesty.
Ji.
In good times bad times honesty should always be there, और सेक्रीफाइसिंग नेचर। हम दोनों की नेचर सेक्रीफाइसिंग भी है और ऑनेस्टी भी है और ट्रांसपेरेंसी भी है, ठीक है।
ट्रांसपेरेंसी।
डिफरेंसेस हो सकते हैं और लेकिन कभी भी ऐसा कोई डिफरेंस नहीं हुआ जो इस मोड़ तक चला जाए कि हमें कभी ये सोचना पड़े। हमने सोचा ही नहीं छत्तीस साल की इस partnership के अंदर, क्योंकि डिसीजन बिजनेस के अंदर आपको लेने पड़ते हैं और partnership में एक राय हमेशा एक बनी रहे, ये बहुत चैलेंज होता है।
जी जी।
तब भी हम कोई नया बिजनेस डिसीजन लेते हैं तो इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ऐसे टाइम पर भी जब दोनों के घर वाले फ्रेंड सर्कल डिस्करेज कर रहे हों और हम दोनों ने एक ही राय रखी।
आपको तो पुराना एक्सपीरियंस था कि जब आप partnership प्रैक्टिस शुरू करने वाले थे तब भी घर वाले और फ्रेंड सर्कल अगेंस्ट थे, तो आपको लग रहा था कि इस बार भी मैं कर लूँगा और शायद आपके जो
लेकिन दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज से आउटक्राई सिस्टम से एकदम कंप्यूटराइज ट्रेडिंग के अंदर आना और उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना, हर हर मेंबर ने ऐसा नहीं किया, लेकिन हमने उस टाइम दोनों ने एक डिसीजन लेके और इसको स्टार्ट किया।
हमेशा कहा ही जाता है कि जो दूरदृष्टिता जिसकी होती है, जो आने वाले व्यापार को या आने वाले समय को भांप लेता है, वही आगे बढ़ जाता है। अदरवाइज जो लोग ये सोचते हैं कि चलिए पहले ये कर लेते हैं फिर देखते हैं क्या होगा, फिर हम भी देखेंगे, तो वो आपका शायद नहीं था। आपने कहा चलो हम करके खुद देखते हैं, लोगों को दिखाते हैं।
हाँ जी।
गुप्ता जी, एक चीज़ मैं जानना चाह रहा हूँ कि इसमें जो बिज़नेस में हम डिसीजन मेकिंग की बात करते हैं, जो आपने कहा कि हमने डिसीजन लिया, डिसीजन मेकिंग कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है किसी भी बिज़नेस के लिए कि उसको समय रहते ले लिया जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग, मुझे ऐसा लगा या मैंने ऐसा अनुभव किया है कि बहुत सारे लोग सिर्फ और सिर्फ इस वजह से फेल हो जाते हैं कि वो समय से डिसीज़न नहीं लेते हैं, डिसीज़न लेने में देरी कर देते हैं, तब तक समय निकल चुका होता है। तो कितना आप उसको इम्पोर्टेंस देते हैं डिसीज़न लेने को?
डिसीजन जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है और उससे इम्पोर्टेंट होता है टाइमली डिसीजन।
टाइमली डिसीजन।
जो टाइम पे डिसीजन लिया जाता है उसमें क्या सर्कमस्टांसेस हैं, क्या आपको सोचना है, क्या आपको करना है, क्या आपका विज़न है, इन सब बातों को देखते हुए you have to take a decision. और once you have taken a decision, उस डिसीजन को पूरा करने के लिए आपको पूरा मेहनत करनी पड़ेगी, पूरा तरीके से काम करना पड़ेगा, अपनी टीम बनानी पड़ेगी, जब भी आप सक्सेस हो सकते हैं।
किसी भी बिजनेस में कोई बड़ा डिसीजन लेने के लिए किन बातों का ख्याल रखना चाहिए कि जिसकी वजह से आपको रिग्रेट ना करना पड़े?
सबसे इम्पोर्टेंट है विज़न होना चाहिए आदमी का कि मुझे लाइफ में क्या करना है या जो मैं काम करने जा रहा हूँ इसका फ्यूचर क्या है। बाय गॉड ग्रेस हम दोनों का विज़न एक सा रहा। हमने देखा भी कैपिटल मार्केट के अंदर काफ़ी पोटेंशियलिटी है और फाइनेंशियल मार्केट आने वाले टाइम में काफ़ी ग्रो करेगी। यही सोच के हमने जो है इस मार्केट के अंदर कदम रखा और आप जो नतीजा है वो आपके सामने है।
सामने है, बिल्कुल सही कह रहे हैं सुभाष जी। जो एसएमसी है, हमारे दर्शक ये जानना चाहेंगे कि एसएमसी किन किन क्षेत्रों में है, किन किन सेक्टर्स में काम करती है और क्या वर्किंग है, क्या प्रोडक्ट्स हैं।
कंप्लीट फाइनेंशियल सर्विसेज हाउस है SMC. We are investment banker, we have wealth management company managing fund for others, we have depository, we have non banking finance company, we are in real estate advisory and we are into different financial distribution of different financial products. And uh, besides broking, equity, commodity, currency. Uh, we are member of all stock exchange, equity, commodity, currency, and we are also member of Dubai Gold Stock Exchange, and we have office in Dubai also. And beside that, recently one year back, we have opened office in US, uh, New York, uh, Orlando and Atlanta.
मैं आप दोनों से पूछना चाहूँगा कि आपका तकरीबन 35-36 साल का इतना लंबा सफ़र रहा है बिज़नेस का, partnership का। हर बिज़नेस में चुनौतियाँ आती हैं, स्ट्रगल्स होते हैं। आप दोनों की लाइफ में, बिजनेस लाइफ में ऐसी क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ा, क्या मुसीबतें आई, क्या कठिनाइयाँ आई जिनको आप दोनों ने हंसते हंसते पार किया?
देखिए जी, सबसे पहले तो पहली चुनौती हमारी कब थी? जब हम प्रैक्टिस से Share Market में आ रहे थे।
प्रैक्टिस से Share Market में
फर्स्ट चुनौती, तो that was a major decision. फिर सेकंड चुनौती तब आई जब 2000 के अंदर कलकत्ता स्टॉक एक्सचेंज फेल हुआ, तो हमारा बहुत सा पैसा वहाँ स्टक हो गया और लेकिन उसके बावजूद हम 80 से 2000 तक जितनी हमने कैपिटल बनाई थी, हमने बहुत अच्छा काम किया था Share Market में भी और हमने बहुत अच्छा कमाया था, लेकिन जितनी कैपिटल बनाई थी उससे हम नेगेटिव नेटवर्थ में चले गए थे।
मतलब अस्सी से दो हज़ार तक जितना बीस सालों में आपने कमाया था वो सब माइनस हो गया।
हाँ जी, कमाया था, वो माइनस हो गया। और ऐसे टाइम पे it was a big challenge कि कोई भी आदमी हिल सकता था।
तो उस समय तो मतलब आपको सच में मतलब मॉरली बड़ा डाउन हो गए होंगे।
हाँ, मतलब लोग ये कह रहे थे कि एसएमसी अब शायद इस मार्केट में रहे और अब ये लिक्विडेशन में चले जाएंगे। जिन लोगों का पेमेंट करना है हमें तीन महीने से छः महीने के अंदर सारा निपटा देना है। नब्बे परसेंट पेमेंट हमने एक वीक में निपटा दिया। हमारे स्टाफ ने एक बार टेलीफोन अटेंड नहीं किया, ये हमारी बात नॉलेज में आई, सारे स्टाफ की मीटिंग कॉल करी कि भाई कोई भी कम्युनिकेशन है हंड्रेड परसेंट अटेंड किया जाए, लेकिन ये कंप्लेंट नहीं आनी चाहिए कि आपने टेलीफोन नहीं उठाया, नो, नो रिप्लाई जा रहा है। उससे हमारा स्टाफ भी हौसले में आ गया, हमारे क्लाइंट थे वो भी हौसले में आ गए। हम हमने एक दिन भी टर्मिनल को, ट्रेडिंग टर्मिनल एक दिन भी बंद नहीं होने दिया in spite of all problems, और वो हम फर्स्ट क्लास रिवाइव कर गए। छः महीने बाद हमारे पास जो क्लाइंट दस परसेंट बिजनेस देता था वो मोर देन हंड्रेड परसेंट देना लगा और हमारी प्रैक्टिस हमारे से लोग जुड़ते चले गए। दो हज़ार से आज दो हज़ार सत्रह हो गया, आपको मालूम ही है जो आज हम एसएमसी हैं।
नहीं, डेफिनेटली एसएमसी। बट महेश जी, मैं यहाँ पे जानना चाहूँ, ऐसे किन बातों से प्रोत्साहन मिला कि आपको इतनी दोबारा से कामयाबी की लंबी छलांग लगा पाए? ऐसी क्या वजहें थी, क्या बातें आई कि जो आप दोनों लोगों ने वहाँ पे हारे नहीं बिल्कुल?
देखो, बात यह है कि लाइफ के अंदर बैड टाइम्स गुड टाइम्स आते रहते हैं, लेकिन बैड टाइम्स के अंदर कभी आदमी को अपना हौसला जो है वो वीक नहीं करना चाहिए, सच्चाई का सामना करना चाहिए और जो चीज़ सामने है उसको दृढ़ता से फेस करना चाहिए। यही सोच के हम लोगों ने हिम्मत से काम किया, ईमानदारी से काम किया, लोगों से बातचीत करी, कम्युनिकेशन पूरा रखा और उसका नतीजा हमें डे बाय डे मिलता चला गया।
कोलकाता का स्टॉक एक्सचेंज डूबा था तो वो पैसे आपने तो ख़राब नहीं किया, कोलकाता स्टॉक एक्सचेंज ने की वजह से ख़राब हुए इन्वेस्टर्स के पैसे। तो आप डेफिनेटली साफ हाथ खड़े कर सकते थे कि भैया देखो वो तो स्टॉक ही डूब गया तो मैं क्या कर सकता हूँ। बट आपने वो पैसे भी आपने अपने सर लिए, अपनी कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी, उसको निभाया, उसको चुकाया, जिसकी वजह से कस्टमर्स की, इन्वेस्टर्स की क्रेडिबिलिटी बढ़ी।
मतलब लोगों ने ये महसूस किया कि सबसे आसान काम था भी कलकत्ता स्टॉक एक्सचेंज हो गया गड़बड़ है, या एक्सचेंज जब गड़बड़ हो गया तो हम मना कर सकते थे, लेकिन वो वो हैरान हो गए कि हमने जब उनको ये कहा कि बुला के हमने सबको पेमेंट किया, वो कहते हमने तो उम्मीद ही नहीं थी आप पेमेंट करेंगे।
हाँ, डेफिनेटली कोई भी नहीं कर सकता उम्मीद। हर आदमी समझ सकता है कि भाई मार्केट गई है तो उसके एसएमसी से हमें पैसा कैसे मिलेगा। आज का जो युवा है, आज देख रहे हैं एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ती जा रही है, स्टार्टअप चल पड़े हैं, हर आदमी अपना बिजनेस करना चाहता है, व्यवसाय करना चाहता है। उसके अंदर क्या ऐसी स्किल्स होनी चाहिए जिसकी वजह से वो बिजनेस कर सकता है? अदरवाइज अगर वो स्किल्स नहीं है तो उसको जॉब में जाना चाहिए।
देखिए, मेन बात तो है इसमें कोई शॉर्टकट नहीं है।
You have to be a long term player और आपको जो भी बिज़नेस आप करने जा रहे हैं, जो भी स्टार्टअप करने जा रहे हैं, उसके लिए पूरा आप अपना ही रिसर्च करके, डिस्कस करके फिर करें, यही मेरे लोगों को सलाह रहेगी।
सही कह रहे हैं, बट आज का जो युवा है, जैसे आपने कहा शॉर्टकट नहीं, बट हमारे युवा को जितने भी यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं सभी को शॉर्टकट पसंद है।
मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। पेटीएम जब इसने स्टार्ट किया था, हमारे पास भी आया था कि भी हमें को फंड चाहिए। हमने उसकी बात सुनी, he was very very confident, लेकिन हमारी जो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग टीम है उसको डाइजेस्ट नहीं हुई। ही वाज कॉन्फिडेंट और उसने आज प्रूव कर दिया। खाली कॉन्फिडेंस हो और उसकी कैपेबिलिटी कम नज़र आई तो भी ज़रूरी नहीं है सक्सेस हो जाए, उसकी कैपेबिलिटी भी चाहिए, है नहीं तो। और थर्ड, उसका पैशन भी चाहिए। कॉन्फिडेंट भी है लेकिन पैशन नहीं है तो भी आप सक्सेस नहीं कर सकते। छोटे मोटे चैलेंजेस आ गए, आप पीछे हट जाओगे। इसलिए ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है जो आदमी नया स्टार्टअप करता है।
जो लोग नया बिजनेस शुरू करते हैं उनको दिन में कितने घंटे मेहनत करनी चाहिए? आठ घंटे में कोई बिजनेस खड़ा हो सकता है, बारह घंटे में हो सकता है, सोलह घंटे में हो सकता है, ये ऐसा कोई सेट फॉर्मेट नहीं है।
असली चीज़ है you should be hard working. जितना नए नए स्टार्टअप को सक्सेस करने में हार्ड वर्किंग बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तकरीबन 10-12 घंटे ऑन एन एवरेज लग जाते हैं, तो इतना टाइम लगाना चाहिए।
मतलब दस बारह घंटे तो लग ही जाते हैं और लगाना भी चाहिए।
हाँ, मतलब एक, हाँ, लगाना भी चाहिए और इतने लग जाते हैं ऑन एन एवरेज बिजनेस के अंदर। मैं एवरेज बात कर रहा हूँ।
किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के मुखिया, हेड, चाहे हम उसको चेयरमैन बोल दें या मैनेजिंग डायरेक्टर बोल दें, उसकी निशानी क्या है? उसको मतलब किस तरह से बिहेव करना चाहिए अपनी कंपनी के अंदर, क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए, किस तरह से हमारे अपने टीम को मैनेज करना चाहिए, किस तरह से कस्टमर्स को कस्टमर से डील करना चाहिए।
देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि you should create a strong team, क्योंकि क्या होता है कि जब तक आपकी टीम स्ट्रॉन्ग नहीं होगी जब तक आप ग्रो नहीं कर सकते। सेकंड थिंग है कि you should be man of commitment, जो भी आप कमिटमेंट करें you should be honoured. Third है ऑनेस्टी, इंटेग्रिटी, पैशनेट, ये सब चीज़ तो चाहिए चाहिए। मेरे ख्याल से सबसे इम्पोर्टेंट टीम क्रिएशन है, पैशनेट होना ज़रूरी है, you should be a word of commitment होना चाहिए। यदि सब चीज़ों करेंगे तो नेचुरली बात है कि आपका बिजनेस ग्रो करेगा और कोई तकलीफ़ नहीं आएगी। और जो टेक्नोलॉजी है उसके हिसाब से चेंज करना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम में जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत चेंज हो रही है। यदि हम पुराने तरीक़ों से काम करते रहे और हमने आपको चेंज नहीं किया टाइम के हिसाब से तो हम ग्रो नहीं कर पाएंगे।
यानी कि जो भी चेंजेस आ रहे हैं टाइम टू टाइम आपकी इंडस्ट्री में, आपके बिजनेस में, आपको फटाफट उनको अडॉप्ट कर लेना चाहिए।
अडॉप्ट करना चाहिए।
तो जो जितनी जल्दी अडॉप्ट करेगा चेंजेस, वो उतनी ज़्यादा सक्सेस भी ग्रैब करेगा।
जो आपने क्वेश्चन महेश जी से पूछ रहे थे उसमें एक छोटा सा मैं ऐड करूँगा।
जो लीडर आदमी होता है ना, वो कभी घबराता नहीं है, क्योंकि वो घबरा गया तो चीज़ खत्म हो गई, वो घबराता ही नहीं है। कितने भी वर्स्ट सर्कमस्टांसेस हो तब भी उसमें से भी वर्स्ट में से भी बेस्ट निकालता है। और पेशेंस ज़बरदस्त होना चाहिए। आप कोई क्राइसिस में है तो आपका टेम्पर लूज नहीं होना चाहिए। स्टाफ का हो सकता है, सीनियर स्टाफ का भी हो सकता है। You should be patient, मतलब आपके अंदर धीरज पूरा गहरा, इतना गहरा होना चाहिए, घबराहट बिल्कुल भी आसपास नहीं आनी चाहिए। उस टाइम पे आपको आउटस्टैंडिंग विजन रखना पड़ेगा, एकदम positive thinking. You have to inspire others, don't afraid, things will be managed.
positive thinking, patience होना चाहिए।
So ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है।
डेफिनेटली आप सही कह रहे हैं कि अगर हम ही घबरा जाएंगे, अगर लीडर ही घबरा जाएगा तो चीज़ें फिर हिलनी शुरू हो जाएंगी। आज आप युवा पीढ़ी के इंस्पिरेशन हैं, प्रेरणा स्रोत हैं। हमारे युवा पीढ़ी को क्या सक्सेस मंत्रा देना चाहेंगे कि किस तरह से वो भी अपनी कामयाबी को छू सकें, कामयाबी की छलांग लगा सकें, अपनी मंजिल को पा सकें?
देखिए ऐसा है, मैं युवा पीढ़ी को एक बात कहना चाहता हूँ। पहली बात, आप सर्विस करें, बिजनेस करें, प्रैक्टिस करें, कुछ भी करें, आप खुद पहले कॉन्फिडेंट हों कि मुझे क्या करना है। डिसीजन लेने से पहले इनपुट ले सकते हो फ्रेंड सर्कल से, फैमिली सर्कल से, नॉन से, सबसे, लेकिन वंस you decide कि मेरे को बिजनेस करना है या प्रैक्टिस करनी है या सर्विस करना है, you should remain strict और उस पर उस उसके हिसाब से फिर आपको विजन रखें।
यानी कि अगर युवा पीढ़ी को जो आपने संदेश दिया, यानी कि जो भी आप चुनाव करते हैं आप उसमें स्ट्रिक्ट रहें, हार्ड वर्किंग रहें, पैशनेट रहें और ईमानदार रहें, सबसे बड़ी बात।
हाँ, पॉजिटिव थिंकिंग रखें, अपना होमवर्क पूरा करें डिसीजन लेने से पहले।
डिसीजन लेने से।
पचास इनपुट लें, you take your own time to understand what I have to do, but once you take that decision you should not be wavering mind. कई बार होता क्या है, जैसे हमारे केस में था जब हम प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे थे, अरे आधे टाइम सर्विस कर लो, आधे टाइम प्रैक्टिस कर लो। जब आपके क्लाइंट को भी पता लगता है कि आप शाम को ही अवेलेबल होंगे तो वो आपके साथ सीरियस क्लाइंट नहीं आएगा।
ठीक बात।
तो इसलिए हमेशा लाइफ के अंदर you should be focused.
Mahesh ji और सुभाष जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपका हमारे शो पे आने के लिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
बहुत धन्यवाद। या या thank you very much.
Thank you, thank you, thank you. तो ये थे हमारे साथ सुभाष जी और महेश जी। राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार को बदलता है, जिसने रातों से जंग जीती सूर्य बनकर वो ही निकलता है। अगर आपकी कहानी में है दम और हासिल की है जीत अपने बलबूते, और आप भी चाहते हैं हमारे शो पर आना और बताना चाहते हैं अपनी कहानी दुनिया को, तो फ़ोन उठाइए और एसएमएस कीजिए विनर्स स्पेस अपना नाम और भेज दीजिए double nine double nine three one two three four five पर। हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। शिव मंगल सिंह सुमन जी की प्रेरक पंक्तियों से आज के एपिसोड का विराम दूंगा और आपसे विदा लूंगा। मैं पूर्णता की खोज में दर दर भटकता ही रहा, प्रत्येक पग पर कुछ ना कुछ रोड़ा अटकता ही रहा। निराशा क्यों मुझे, जीवन इसी का नाम है, चलना हमारा काम है, साथ में चलते रहे, कुछ बीच ही से फिर गए, गति ना जीवन की रुकी, जो गिर गए सो गिर गए, रहे हरदम उसी की सफलता अभिराम है, चलना हमारा काम है, चलना हमारा काम है। नेक्स्ट वीक फिर मिलेंगे एक विनर की कामयाबी की कहानी के साथ। तब तक आप अपने सपनों को हासिल करने के लिए लड़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। नमस्ते।